आज हमारा रेसिपी है mutton curry. इसके लिए जो जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए मैंने स्क्रीन पे दे दी है और अभी हम mutton curry बनाना स्टार्ट करेंगे। पहले तो मैंने एक प्रेशर कुकर लिया है, मैंने ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही थी तो फिर मैंने फाइव लीटर का प्रेशर कुकर ही यूज़ किया है। आप अपने हिसाब से बर्तन यूज़ कर सकते हैं और कुकर ही लेना है क्योंकि आपको भी पता है कि अच्छा मटन मतलब जो भी मटन हो वो कुकर में ही कुक करना पड़ता है। और पहले तो मैंने अभी प्रेशर कुकर को गर्म करने रख दिया है और गर्म होने तक मैं एक चीज़ और बोल रही हूँ कि मैंने इसमें पोटैटो ऐड किया है, आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं, ओडिया लोग ज़्यादा potatoes प्रेफर करते हैं। और इसी बीच मैंने मस्टर्ड ऑयल डाल दिया और मस्टर्ड ऑयल आप अपने मटन के क्वांटिटी के हिसाब से डाल सकते हैं। और मटन भी थोड़ा स्किनी होता है तो फिर वो थोड़ा ऑयली छोड़ता है ऑयल थोड़ा अपना ना। और मैंने इसी बीच मेरे खड़े मसाले डाल दिए जो whole spices हैं। मैंने इसमें इलायची, तेज़पत्ता, जीरा और लाल मिर्च और दालचीनी और लौंग और बड़ी इलायची डाली है। आप इसमें जावित्री और स्टार जो भी है वो भी ऐड कर सकते हैं। और मैंने इसमें प्याज डाल दिया है चार से पाँच बड़े बड़े, क्योंकि चिकन का थोड़ा सा मीठापन होता भी है लेकिन मटन में थोड़ा ज़्यादा प्याज चाहिए ही चाहिए क्योंकि वो मटन की ग्रेवी को टेम्पटिंग और टेस्टी बनाता है पूरा ना। और अभी मैं इस प्याज को अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक भूनूंगी। गोल्डन ब्राउन गोल्डन ब्राउन कितना बोलूँ यार, सारे करीज में हमें प्याज गोल्डन ब्राउन होने तक ही भूनना है, ये तो सबको ही पता है। और इसी बीच मैं प्याज को चलाती भी जा रही हूँ क्योंकि हाई फ्लेम में कुक कर रही हूँ तो ऐसे वो ना हो जाए। और मैं थोड़ा सा ना ढक्कन ढक के भी प्याज को कुक होने के लिए छोड़ूंगी कि पहले प्याज ट्रांसपेरेंट हो जाए फिर जाके गोल्डन ब्राउन ले। अगर आप हाई फ्लेम में प्याज को फ्राई करोगे ना तो वो नीचे से जल जाएगा और ऊपर से कच्चा रहेगा और कुछ अजीब सा टेस्ट करेगा ना। तो इसीलिए पहले मैं थोड़ा सा सॉल्ट डाल रही हूँ, सॉल्ट से ये सॉफ्ट हो जाता है। और उसके बाद मैं ढक के इसको कुक करूँगी गोल्डन ब्राउन होने तक, जब तक इसका कलर गोल्डन ब्राउन में चेंज ना हो जाए। और अभी देखिए, अभी मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। और मैं जितना इजी रख सकती थी मैं उतना इजी रखूँगी इस रेसिपी को। आप अच्छे से फॉलो कर सकते हैं इसको। और ये ये पता है ये बहुत ही टेस्टी बनता है और इजी भी है बनाना। और ये मेरे पापा की रेसिपी है मैं बोल सकती हूँ, क्योंकि हर कोई पहले मटन को पहले अच्छे से भून के फिर जाके पानी डाल के बॉईल कर देता है और बस सर्व करता है। मैं क्या है ना, मैं इसमें पहले कुक करूँगी और फिर उसके बाद उसको बॉईल के करके ग्रेवी थिक करके फिर उसको सर्व करूँगी। उससे क्या है ना, जो मसाला का टेस्ट है, जो मटन का टेस्ट है वो अच्छे से रहेगा। कुकर में क्या है, लास्ट में आप सर्व कुक करके सर्व कर दोगे तो वो मटन का कुछ टेस्ट रहेगा ही नहीं, वो पानी पानी रहेगा, पूरा अजीब सा टेस्ट रहेगा।
तो फिर ये देखिए प्याज तब तक गोल्डन ब्राउन हो गई है और अभी मैं इसमें red chilli powder ऐड करूँगी। और मैं तो कश्मीरी red chilli powder use करती हूँ क्योंकि मेरा एक छोटा सा बच्चा है। और आप अपने हिसाब से मिर्ची कम ज़्यादा कर सकते हैं और अच्छे से अभी रेड मिर्ची को भुनेंगे पाउडर को हम। ये देखिए मैं अच्छे से भून रही हूँ प्याज के साथ जब तक वो थोड़ा सा मतलब ऑयल कलर ना ले ले, रेड कलर। अभी मैं अदरक लहसुन का पेस्ट डालूँगी। और अदरक लहसुन का पेस्ट आज पर your curry quantity मतलब आप दस लोगों का खाना बना रहे हैं, मैं थोड़ी ना बोल सकती हूँ कि दो से तीन चम्मच ही अदरक लहसुन का पेस्ट डालिए, नहीं, आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से डाल सकते हैं। और मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है और अभी इसको अच्छे से भूनेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। वो क्या बोलते हैं, जब तक ये ऑयल सेपरेट नहीं करते तब तक हम मसाले को अच्छे से भूनेंगे प्रॉपरली और फिर जाके हम आगे जो भी डालना होगा वो डालेंगे। इसको अभी अच्छे से चला के हमें भूनते जाना है और इसको याद रखिए छोड़ना नहीं है, बीच बीच में चलाते रहना है, नहीं तो वो चिपक जाएँगे, क्योंकि प्रेशर कुकर उतना ज़्यादा नॉन स्टिकी नहीं होता है तो थोड़ा चिपकने का चांसेस रहता है। और अगर आपके पास नॉन स्टिक या स्टील का प्रेशर कुकर है तो आप छोड़ सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा पानी डाल के। और इसी बीच देखिए मैंने उसको छोड़ रखा है थोड़ा सा और अभी मैं इसको फिर से भूनूँगी ना। मैं साइड में चिकन बिठाई थी तो फिर उसको भी भून रही थी, गेस्ट आने वाले थे तो मल्टीटास्किंग होना पड़ता है। और ये देखिए अभी मैं इसमें मसाले ऐड करूँगी। मैंने थोड़े से जीरा पाउडर, cumin powder, थोड़े से coriander powder मतलब धनिया पाउडर, और मैंने थोड़ा सा turmeric powder या तो हल्दी जिसे आप बोलते हैं हिंदी में, और थोड़ा सा मैंने meat masala डाला है इसमें। और एक बात, मैंने इसमें कसूरी मेथी डालना भूल गई थी, जो बोलते हैं dry Fenugreek leaves हमारा, उसे मैं भूल गई थी, मैं उसको बाद में ऐड की हूँ, आप वीडियो में भी देखोगे, उसको इसी टाइम ऐड कर लीजिएगा तो ज़्यादा फ्लेवर आएँगे उसके। और ये देखिए मैंने meat masala भी ऐड कर दिया इसके बीच, और इसको अभी हम मसाले के साथ फिर से अच्छे से भुनेंगे टाइम लेके अपना। मटन बनाने की वीडियो मैंने तेरह मिनट या बारह मिनट में कंप्लीट की है, लेकिन बनाने का प्रोसीजर थोड़ा हार्ड होता है और थोड़ा सा लंबा टाइम टेकिंग होता है। कम से कम तो एक घंटा लगता ही है मटन कुक होने में, एक घंटा पंद्रह मिनट, एक घंटा बीस मिनट ऐसे टाइप का लगता है मटन। अच्छे से कुक करो आप ना, और जल्दी में कुक करना होगा तो फिर तो वो जल्दी ही बन जाएगा। और ये देखिए ये अच्छे से मसाला भून रही हूँ और फिर मैं वीडियो को स्किप भी करती जा रही हूँ, क्योंकि वीडियो को मैं ज़्यादा लंबा कैसे देखूँ, आप लोग भी तो बोर हो जाते हो लंबा देख देख के। आप बोलते हो कि हम तो स्किप कर कर के देखते हैं। और इसी बीच मसाला अच्छे से भून रहा है। मसाला अच्छे से भूनने के बाद हम ऐड करेंगे अपना टमाटर। और मैंने टमाटर चॉप करके रख लिया था, मैंने तीन से चार मीडियम साइज़ टमाटर लिए हैं। आप अगर लार्ज साइज़ ले रहे हैं तो दो या टू पॉइंट फाइव मतलब दो एंड हाफ भी ले सकते हैं, टू एंड हाफ, उसमें भी अच्छा थिकनेस आ जाएगा। मेन है क्या है ना, टमाटर अगर आप देसी वाले ले रहे हो तो थोड़ा सा कम यूज़ करना पड़ता है क्योंकि वो थोड़ा सा खट्टा कर देता है। नहीं तो टमाटर जितना ज़्यादा होगा ग्रेवी उतना ज़्यादा अच्छा होगा, थिक होगा और बहुत ही टेस्टी बनेगा। और देखिए मैं टमाटर को भी भूनती जा रही हूँ धीरे धीरे अभी इसमें ना अगर आपका चिप, इसी टाइम पे अगर आपका टमाटर चिपकने लगेगा ना तो थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हो आप और उसके बाद आप अच्छे से मिक्स कर सकते हो। और ये देखिए अच्छे से टमाटर भून रहे हैं मसाले के साथ। और तब तक मैं उसी में काम में लगी हूँ चिकन करी में। और ये ऐसे ही वीडियो ऑन है। और ये देखिए अच्छे से टमाटर जब तक भून रहा है, अभी मैं इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड करूँगी। अगर आपको रिक्वायर्ड है तो थोड़ा सा पानी पहले ही ऐड कर दीजिएगा प्लीज़, क्योंकि ये चिपकता बहुत है मतलब उसमें ना। ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया मैंने इसको। और जितना अच्छे से मसाला बनेगा ना उतना टेस्टी बनता है मटन। और इसमें देखिए, इसमें अभी मटन भी हम डालेंगे थोड़ी देर में, क्योंकि मसाला धीरे धीरे ऑयल छोड़ रहा है, जैसे कि आप साइड में देख सकते हैं। और ये अच्छे से कुक हो रहा है। मैं अभी दिखाऊँगी मसाला ना, मसाले की थिकनेस कैसी होनी चाहिए, टमाटर पूरा गलन के देखिए, टमाटर पूरा मिक्स हो गया है मसाले के साथ। और इसी टाइम पे हम मटन भी हमारा ऐड करेंगे। और मैं थोड़ा ज़्यादा मटन बना रही थी, आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से मसाला रखिएगा। और ये मैंने मटन ऐड कर दिया इसमें। और मटन ऐड करके हम ना इसको अच्छे से भूनेंगे भी मसाले के साथ, जब तक ये मसाला अब्जॉर्ब ना करे अपने अंदर। और ये देखिए मैंने सारे मटन डाल रही हूँ इसको। आप चाहे तो ज़्यादा मटन हो तो बीच बीच में चला के फिर और एक बार डाल सकते हैं। और मैंने अभी इसको मटन को सारे को एक साथ ही डाल दिया है। आप two to three times divide करके भी डाल सकते हैं। अगर ज़्यादा मटन है, मसाले के साथ अच्छे से भून नहीं पाएँगे। और ये देखिए मटन अच्छे से भून गया। और टेन टू फिफ्टीन मिनट्स हमें ना थोड़ा सा लीड कवर करके इसको अच्छे से भूनना है। मतलब सीटी ना देके, ओपन लीड मतलब ये नहीं कि पूरा खुले में ही भूनना है। आप इसको ढक्कन देके लेकिन विदाउट सीटी में इसको भून सकते हो अच्छे से। और इसको भूनने के बाद अभी इसमें ना दस पंद्रह मिनट बाद फिर हम जाके पानी डालेंगे। और और एक बात, आप गर्म पानी डाल सकते हो तो वो बहुत बेटर है और अच्छा होता है गर्म पानी डालना। देखिए मैंने बोला था ना कि ढक्कन दे देखिए। और इसी टाइम पे मैं कसूरी मेथी ऐड कर रही हूँ। देखिए मैं भूल गई थी मसाले में ऐड करना, और मैं इसीलिए आपको उसी टाइम पे बोल दी क्योंकि आप वीडियो लास्ट में देखोगे तो फिर आप भी इसी टाइम पे डालोगे। वैसे टेस्ट में कुछ फ़र्क नहीं होता है, लेकिन ये है कि उसी टाइम पे डाल दो तो मसालों का काम उधर ही ख़त्म हो जाएगा, बस garam masala बचेगा लास्ट तक ना, और बाकी सब काम हो जाएँगे।
और मटन बनाने का ये एक चीज़ है कि आपको आपके मटन कितने सिटी में पकता है उधर का मटन जहाँ पे रहते हो आप, उधर के मीट कितने सिटी में पूरा सॉफ्ट होते हैं, या तो आपको कितनी सॉफ्टनेस चाहिए, किसी किसी को थोड़ा हार्ड चाहिए, किसी किसी को पूरा सॉफ्ट चाहिए होता है कि चबाना ना पड़े, उसी हिसाब से आप मटन को कुक कर सकते हो। और मैंने इसी में पानी डाल दिया अभी अभी मैं इसको सीटी देने के लिए लगा लूँगी ढक्कन दे के। और मैंने ना, मैंने पहले फोर सीटी दिए थे, चार सीटी दिए थे। अब अपने मटन के हिसाब से, ये मटन तो बहुत ही अच्छा था और बहुत जल्दी पक भी गया था। और अभी चार सीटी के बाद वो पूरा गैस चले जाने के बाद अंदर का फिर जाके मैंने आलू डाला है। ये छोटे छोटे आलू थे तो मैंने पूरा पूरा एक आलू ऐसे ही पूरा डाल दिया है। आप चाहे तो बड़े आलू हो तो उसको हाफ से कट करके डीप फ्राई करके भी डाल सकते हो, उसमें बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। और कट करके आप कच्चा आलू डालो ही मत, क्योंकि वो पूरा पिघल जाता है। और जब आप डीप फ्राई करके डालते हो ना तो उसके साइड पे एक क्रिस्पी सा जो लेयर रहता है ना, वो उसको टूटने नहीं देता है। ये एक टिप्स है, मेरा जो टिप है, मैं मुझे पता जो है मैं उतना ही बोलती हूँ, मैं कोई स्पेशलिस्ट तो नहीं हूँ। और अभी मैं इसको फिर से दो से तीन हुइसल के लिए डाली हूँ। अगर आपका मटन लेट मतलब बनता है या आपको उधर दस से बारह सीटी रिक्वायरमेंट्स होती है या सात से आठ सीटी रिक्वायरमेंट होती है, जैसे मेरा छः सीटी में हो गया, तो फिर आप वही कीजिएगा, लास्ट के दो तीन सीटी में आप आलू डालिए खोल के। फर्स्ट जो सीटी दे थी ना मैंने चार, आप उसको बढ़ा सकते हैं अपने मतलब टाइम के हिसाब से। और अभी देखिए इसका ग्रेवी का थिकनेस इतना ही है, मैं उसको उबालूंगी। और मैंने इसी बीच में धनिया पत्ता भी डाल दिया है बातों ही बातों में। और मैंने इसी बीच में मेरा धनिया पत्ता भी डाल दिया है, मतलब कोरिएंडर coriander leaves डाल दिया है इसमें। और ये देखिए बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गया है मटन। और इसको मैं अभी पूरा भूनूंगी, जैसे कि मैंने बोला था कि मैं कुक करके फिर उसके बाद अच्छे से भूनती हूँ ओपन लीड के हेल्प से। ओपन लीड मीन्स कि सीटी ना देके ना। और आप अपने ग्रेवी के थिकनेस के हिसाब से इसको भून सकते हैं अच्छे से ना। और ये देखिए मुझे जितना थिकनेस चाहिए, क्योंकि मैं ज़्यादा प्रेफर करती हूँ कि गाढ़ी मतलब ग्रेवी हो, थिक हो थोड़ा ग्रेवी। और जिसको हम ओडिया में बोलते हैं mutton kasa बोलते हैं, मतलब वो ग्रेवी थिक करना को कौसा बोलते हैं। तो ये देखिए ये बहुत अच्छे से अभी बन गया है। अभी मैं इसको सर्व करके भी दिखाऊंगी आपको। ये देखिए मैंने सर्व कर दिया इसको। और प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे कमेंट में बताइए और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिए सबको सब्सक्राइब करने के लिए, क्योंकि मेरी नई चैनल है और मुझे सपोर्ट की ज़रूरत है, आपको पता है। Thanks for watching. और आपको ये अगर अच्छा लगा प्लीज़ कमेंट में बताइएगा कि रेसिपी कैसा था।
और मैंने ज़्यादा इसको स्पाइसी नहीं बनाया है, मैं पहले से ही बोल रही हूँ, आप ऐसे पूरा एग्जैक्ट क्वांटिटी कॉपी करेंगे तो फिर बिल्कुल स्पाइसी नहीं बना होगा। थोड़ा बहुत स्पाइसी चाहिए तो फिर आप ग्रीन चिली ऐड कर सकते हैं। और मैंने शायद अपने बच्चे के लिए निकाल के फिर ग्रीन चिली भी ऐड की है, वो मैंने वीडियो लेना भूल गई हूँ मैं उसकी वीडियो रिकॉर्ड करना। और ये देखिए, ये अच्छे से कुक भी हो गया है। और मैं सर्व करके इसीलिए दिखा रही हूँ, एक तो आपको कलर्स का भी मालूम पड़ जाएगा और दूसरा कि आपको अच्छे से वो भी लगेगा ना कि कैसा बना था एक्चुअल में, आइडिया भी हो जाएगा एक ना। और ये देखिए, बहुत ही एंजॉय बना था। एंजॉय कीजिए, बना के आप भी खाइए। और प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए मेरे वीडियो को। और thanks for watching, thank you so much.